अच्छा जी, अब जरा थोड़ा सा बेटा ऐसा है कि मुझे कुछ थोड़ा सा पढ़ा लेने दें, फिर मैं आपके क्वेश्चन और आपके जो आंसर्स वगैरह जो है वो दूंगा। तो अभी जरा थोड़ा सा फोकस्ड रहें जो आपको पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। अ, देखो, ये हमने बेसिक HTML page का HTML code लिखा, हमारा पेज जो है वो ये बन गया, मतलब ये हमने एक नया पेज बना लिया। इसका मैं नाम रख देता हूँ J S one dot H T M L. ये HTML page ही बन रहा है और मैं इसको सेव कर लेता हूँ अपने कंप्यूटर की किसी भी फोल्डर के अंदर। तो से इसको मैंने सेव कर लिया जी डेस्कटॉप पे। ये मेरा वर्क नाम का फोल्डर है जी, इसमें मैंने सेव कर लिया JS वन के नाम से। अच्छा, अब देखें JavaScript के लिए, JavaScript आज हमने सीखना है। JavaScript की तीन टाइप्स हैं। और अच्छा बेटा, आप दरमियान में इंटरप्ट नहीं करना, ठीक है जी। अब जरा थोड़ा सा मुझे पहले पढ़ा लेने दें, फिर मैं आपके क्वेश्चंस लूंगा, आपकी जो भी क्यूरीज होंगी वो मैं लूंगा, ठीक है। अच्छा, JavaScript तीन किस्म का है जी, इंटरनल JavaScript, एक्सटर्नल JavaScript और JavaScript for event handling. Internal JavaScript, external JavaScript, JavaScript for event handling, तीनों ही इंशाल्लाह आज हमने सीखना है। पहली बात जो मैंने शुरू में बता दी थी कि JavaScript जो है इसका बुनियादी मकसद क्या है हमारे वेब पेजेस के अंदर Data Processing की कैपेबिलिटीज को लाना, to add data processing capabilities, ठीक है जी। Data Processing के लिए हमने JavaScript को भी ऐड करेंगे। अच्छा, स्क्रिप्ट होता क्या है ये भी देख लेते हैं, चाहे वो JavaScript हो, चाहे वो विजुअल बेसिक स्क्रिप्ट हो, चाहे वो PHP script हो। अच्छा, स्क्रिप्ट क्या है, ठीक है, नोट कर लेना है। Group of commands which can be inserted or embedded अच्छा जी which can be inserted or embedded in an existing another language code. ठीक है जी, वो ग्रुप ऑफ कमांड्स जिनको किसी दूसरी लैंग्वेज के कोड के अंदर आप क्या कर देते हैं, group of commands which can be inserted or embedded in an existing another language code, उन ग्रुप ऑफ कमांड्स को आप क्या कहेंगे, स्क्रिप्ट। मैं तो लिख रहा था HTML, लेकिन ये जरा देखिएगा, HTML लिखते लिखते मैंने यहां पे एक और लैंग्वेज का कोड लिखना शुरू कर दिया, तो इसको कहेंगे दिस इज अ स्क्रिप्ट, ये स्क्रिप्ट। ठीक है, असल में तो ये HTML पेज ही है ना, ये देखें ये हमारा जो पेज है ये js.html, this is an HTML page, ये HTML पेज है, लेकिन हम इसको उठा के HTML पेज के अंदर ही हमने क्या कर दिया, ये स्क्रिप्ट हमने ये एक और लैंग्वेज की कमांड्स जो हैं वो ऐड कर दी इसके अंदर, इनको कहेंगे कि ये स्क्रिप्ट है। ठीक है, तो अब हम हमें ये भी पता चल गया स्क्रिप्ट होता क्या है, हमें ये भी पता चल गया कि JavaScript का बुनियादी काम है किसी भी वेब पेज के अंदर Data Processing की कैपेबिलिटीज को लेकर आना। लेकिन अब ये देखते हैं कि JavaScript की जो तीन टाइप्स हैं उनको हमने कैसे यूज करना है, कौन सा इंटरनल JavaScript है, कौन सा एक्सटर्नल JavaScript है और कौन सा JavaScript ऐसा है जो कि इवेंट हैंडलिंग के लिए यूज होता है। ये तीन टाइप्स हैं जी। ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था डिटेल से।
ठीक है जी, internal JavaScript, external JavaScript and JavaScript for event handling. तो चले अभी हम इंटरनल JavaScript लिखते हैं। जब भी इंटरनल JavaScript लिखना है तो अपने कोड में एचटीएमएल का कोड लिखा हुआ आपने बहुत सारा, मतलब से मैंने ये एक पैराग्राफ लिखा हुआ है, this is a sample text, ये तो एचटीएमएल की चीज थी, लेकिन अब मैं इसके अंदर JavaScript लिख रहा हूं। जब भी मैंने JavaScript लिखना है, मैंने स्क्रिप्ट टैग लगाना है और स्क्रिप्ट टैग लगाकर उसके अंदर लिखना है मैंने लैंग्वेज इक्वल टू JavaScript. बस जब हम स्क्रिप्ट टैग लगा के लैंग्वेज इक्वल टू JavaScript लिख दें तो हम कंप्यूटर को एक तरह से बता रहे हैं कि अब हम इन इस स्क्रिप्ट टैग के दरमियान हमने अब कोई एचटीएमएल नहीं लिखनी, बल्कि अब हम इस टैग के दरमियान जो भी लिखेंगे that will be a script. और वो कौन सा स्क्रिप्ट है जी, वो किस लैंग्वेज में लिखा जा रहा है स्क्रिप्ट, वो JavaScript में लिखा जा रहा है। क्लियर? चलें जी, JavaScript लैंग्वेज को सीखना अब शुरू करते हैं। अब ये तो पता चल गया कि क्या है स्क्रिप्ट, ठीक है जी। तो अब स्क्रिप्ट लिखते हैं। JavaScript के अंदर सबसे पहले मैं आपको दो कमांड सिखाऊंगा। वन इज अलर्ट। सबसे पहले देखते हैं जी कमांड JavaScript की। JavaScript सी लैंग्वेज की तरह JavaScript में भी हर स्टेटमेंट के बाद स्टेटमेंट टर्मिनेशन ऑपरेटर कौन सा यूज करेंगे हम, कौन सा यूज करेंगे, सेमीकोलन, ठीक है। अच्छा जी, अब JavaScript के अंदर आउटपुट के लिए जिस तरह सी प्लस प्लस के अंदर टीचर्स आपको सिखाते थे, सी में सिखाते थे print F, C plus plus के अंदर सी आउट आउटपुट करने के लिए, तो JavaScript के अंदर आउटपुट एक मैसेज बॉक्स में शो करने के लिए हमारे पास फंक्शन है अलर्ट। तो अभी मैं अलर्ट में लिखता हूं, जरा देखिएगा, मैंने लिखा अस्सलाम वालेकुम फ्रॉम JavaScript. अच्छा जी, सेव किया और अब इसको रन करते हैं। ठीक है जी, ये देखें, ये मैसेज बॉक्स किसने शो किया, JavaScript ने, ठीक है। और ये जो आउटपुट शो किया है ये किसने शो किया है, ये एचटीएमएल का आउटपुट है। एचटीएमएल के अंदर ही हमने वो टैग लगाया हुआ है, पैराग्राफ टैग। तो अब हमारे पेज में कुछ JavaScript आ गया और कुछ जो है एचटीएमएल, ठीक है।
तो आप सोच रहे होंगे सर अभी तक Data Processing तो आपने की ही नहीं, तो ये भी एक तरह से डेटा को प्रोसेस ही किया, लेकिन अभी मतलब ये डेटा दिया इस फंक्शन को और इसको कहा इसको क्या कर दो, शो कर दो, लेकिन ये Data Processing भी वही, ये तो फिर उसी से मैच कर गई ना डेटा प्रेजेंटेशन से। तो अभी करते हैं Data Processing, if else condition लगाएंगे तो जाहिर सी बात है Data Processing होगी, वेरिएबल्स बनाएंगे, कैलकुलेशन करेंगे तो Data Processing होगी, बिल्कुल होगी। तो अभी आते हैं उस तरफ, लेकिन पहले एक दफा जरा समझ लें कि स्ट्रक्चर क्या है JavaScript के अंदर, कैसे हमने क्या कोड्स हैं, किस तरह से उसको सेटअप करना है। अच्छा, अब जरा देखिएगा JavaScript की एक और कमांड डॉक्यूमेंट डॉट राइट, ये भी एक फंक्शन है, ये बिल्ट इन फंक्शन बता रहा हूं, ये भी बिल्ट इन फंक्शन है अलर्ट, ठीक है। असल में तो वैसे ये विंडो डॉट अलर्ट है, लेकिन विंडो ना भी लिखें तब भी चल जाता है, इस पे करेंगे बाद में बात। दूसरा है जी डॉक्यूमेंट डॉट राइट। अच्छा, अब इसमें लिख रहे हैं this is a JavaScript text. अब चेक करें, अब आउटपुट क्या आ रहा है, पहले मैसेज बॉक्स आ रहा है। अच्छा, ये HTML ने आउटपुट दिया है और ये JavaScript ने दिया है। चेक करें, HTML का आउटपुट तो सिर्फ ये इतना है, तो इसका मतलब है document dot write web page का जो एरिया है, ये वाला, ये, ये जो वेब पेज का एरिया है, JavaScript के जरिए से अगर हमने इस वेब पेज या इस डॉक्यूमेंट के अंदर कोई डेटा हमने आउटपुट करवाना हो तो उसके लिए कमांड हमारे पास है डॉक्यूमेंट डॉट राइट। ठीक है जी, कौन सी कमांड है? डॉक्यूमेंट डॉट राइट। क्लियर है, ये पता चल गया। अच्छा जी, अब आगे चलते हैं। चलो एक वेरिएबल बना के JavaScript के अंदर वेरिएबल को, एक वेरिएबल बनाने के लिए JavaScript में क्या कमांड है? VAR। ठीक है जी, अब यहां पे मैंने एक वेरिएबल बनाया और उसको वैल्यू दे दी 10। अब इस वेरिएबल को मैंने आउटपुट करवाना है। कहां आउटपुट करवाऊं? अगर तो मैंने आउटपुट पेज पे करवानी हो JavaScript के जरिए से, फिर तो मैं यूज करूंगा डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और अगर मुझे मैसेज बॉक्स में आउटपुट शो करवाना है तो फिर मैं यूज करूंगा अलर्ट। तो मैं चाहता हूं मैसेज बॉक्स में लिखा हुआ है अस्सलाम वालेकुम फ्रॉम JavaScript, और साथ में लिखा हुआ है value of x is, x की वैल्यू भी आए लेकिन ये JavaScript में है जी प्लस जो है ना, ये कंकेटिनेशन ऑपरेटर है। अगर मैं सिंपली ऐसे एक्स लिख दूंगा तो एरर आएगा, मतलब ये डेटा शो कर दो और साथ में एक्स की वैल्यू भी शो करो तो एरर आएगा। अब देखें मैं चला रहा हूं तो वो एक्स की वैल्यू को शो ही नहीं कर रहा। ठीक है जी, अब चेक करें, ठीक है जी, एरर आ गया, वो सिर्फ टेक्स्ट शो कर रहा है और वैल्यू वगैरह कोई नहीं शो कर रहा। लेकिन अब जैसे ही मैंने इसको ठीक किया, बस समझें ये आपका स्ट्रिंग आउटपुट है और ये एक वेरिएबल है। अगर आपने वेरिएबल को आपका नॉर्मल जो टेक्स्ट आउटपुट है उसके साथ मिलाना है और टेक्निकल वर्ड यूज कर सकते हैं, कंकेटिनेट करना है, तो फिर आप प्लस का सिंबल यूज करेंगे। ये स्ट्रिंग कंकेटिनेशन ऑपरेटर है, ठीक है, स्ट्रिंग कंकेटिनेशन ऑपरेटर। तो ये देखें दोनों ये वैल्यूज कंकेटिनेट हो गई। अब हम इसको, अ, जो है चेक करते हैं, तो अब हमें ये देखें, अ, सेव नहीं किया मैंने, सेव कर लेता हूँ और अब हम इससे चलाते हैं। तो ये देखें कह रहा है अस्सलाम वालेकुम from JavaScript and value of x is 100। ठीक है जी, थोड़ा सा समझ आई है कि JavaScript कैसे काम करता है, क्यों जी, क्लियर है? अच्छा जी, क्वेश्चन लेना चाहूंगा अभी मैं, कोई स्टूडेंट क्वेश्चन पूछना चाहे, एनीवन हैंड रेज करें, हैंड रेज कीजिएगा। आप अपने आप को अनम्यूट कर रहे हैं, हैंड रेज करें। अच्छा चलो अनम्यूट करके क्वेश्चन पूछें जी, एनीवन?
सर कोई ऐसी वेबसाइट दिखा सकते हैं आप जहाँ पे इसकी वर्किंग की हो? मतलब इसके सर बेसिक पर्पस का पता नहीं चला है आपको, ये बेसिकली पर्पस इसका होता क्या है वेबसाइट में?
चलो इधर देखो, मतलब अभी तो हम, अभी तो बिल्कुल बेसिक हमने कोई कोड ही खास नहीं ना लिखा। तो मिसाल के तौर पर ये अभी मैंने वेबसाइट कंप्लीट की है कुछ दिन पहले, तो चलो मैं आपको ये दिखाता हूँ। अब इसके ऊपर ना जी हम ये जो ये इफेक्ट जो आ रहा है, ये टेक्स्ट ऐसे करके मूव करके आ रहा है, ये पिक्चर आ रही है एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, ये पिक्चर्स आ रही हैं, ये सारा कुछ इफेक्ट जो है वो हमने JavaScript के जरिए से ही दिया हुआ है।
तो सर ये मार्की टैग से नहीं हो सकता था?
जी?
मार्की टैग होता है पिक्चर पे सर जो लगाते हैं।
मार्की टैग से भी मार्की टैग से भी हो सकता है, मूवमेंट के लिए टेक्स्ट हो सकता है, लेकिन बहुत सारी चीजें होती हैं जो JavaScript के जरिए से ही हम कर सकते हैं। और मतलब ऐसा भी होता है कि हम किसी टैग से भी कर सकते हैं और जो है वो JavaScript से भी कर सकते हैं। बहरहाल ये जो स्लाइडर है ये सारा तो मार्की टैग से नहीं बन सकता। मार्की टैग में दो तीन ऑप्शन है कि लेफ्ट से राइट की तरफ कोई पिक्चर मूव करती जाए, ठीक है, या लेफ्ट राइट से लेफ्ट की तरफ, या थोड़ा सा हम उसके अंदर दे देते हैं डिले कि इतने स्पीड से मूव करते जाए, बस यही काम है। लेकिन यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, ठीक है।
ओके सर, thanks sir.
और अब पता क्या चीज है, अभी ये नहीं समझना कि सिर्फ ये अच्छा ये पिक्चर्स को मूव करना ही JavaScript है। JavaScript में बहुत सारे काम कर सकते हैं। अभी वन बाय वन शुरू करते हैं। देखो अभी सबसे पहली बात पता चली कि JavaScript में वेरिएबल बना सकते हैं, ठीक है जी। फिर JavaScript में if else condition लगाएंगे, JavaScript में अरेज बनाएंगे, JavaScript में फंक्शंस बनाएंगे, क्लासेस बनाएंगे, ऑब्जेक्ट्स बनाएंगे। जहां भी हमें इस तरह के कामों की जरूरत है हम JavaScript को यूज करेंगे, ठीक है
सर. ठीक सर।
जी। एनी अदर पर्सन?
ठीक सर।
जी जी बेटा, कोई और पर्सन? रिजवान कोई क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं? रिजवान, मोहम्मद रिजवान जी, एनी अदर? रिजवान नहीं बोल रहे। और कोई पर्सन क्वेश्चन पूछना चाहता अभी तक JavaScript के बारे में बेसिक कॉन्सेप्ट पता चल गया? ओके जी, चलो म्यूट ऑल कर देते हैं और अब शुरू करते हैं नेक्स्ट आगे। अब देखते हैं एक्सटर्नल JavaScript. ऐसा JavaScript जो कि हम एक से ज्यादा पेजेस के ऊपर जिस JavaScript को अप्लाई करना चाह रहे हैं उसे हम कह देते हैं एक्सटर्नल JavaScript, ठीक है। एक से ज्यादा पेजेस के ऊपर जो हम अप्लाई करना चाह रहे हैं। तो मिसाल के तौर पर एक पेज ये है, इसमें भी JavaScript ये चल रहा है। मैं अभी एक और पेज बनाता हूं, एक और पेज बनाया और उसका नाम रख दिया JS2। ये JS वन था, JS इस तरह लिख देते हैं two dot H T M L, ठीक है जी। अच्छा, अब मैं ये चाह रहा हूं इसके अंदर भी कोई टेक्स्ट है या कुछ लिखा हुआ है, अब हम वही सेम JavaScript इधर भी चलाना चाहते हैं, तो इसका तरीका ये है कि हम इधर से JavaScript को अपने को उठाया और जरा देखिएगा एक नए पेज के अंदर जाके JavaScript लिख दिया। ये JavaScript है, इसमें कोई टैग नहीं लगाना। यानी जब आपने एक्सटर्नल JavaScript बनाना है तो आपने कोई JavaScript नहीं लगाना, ठीक है, क्लियर। अब आप क्या करेंगे, अब आप इसको करेंगे सेव, और सेव करके इस एक्सटर्नल JavaScript को आप कोई नाम देंगे, से मैं इसका नाम रख देता हूं ex.js, यानी एक्सटर्नल के लिए मैंने इसका नाम रख दिया JS। एक्सटर्नल JavaScript जब भी आपने बनाना है तो एक अलहदा फाइल में JavaScript लिख लेना है। Keep in mind, external JavaScript जब भी आपने बनाना है तो उसके अंदर आपने कोई भी टैग नहीं लगाना। देखिए यहाँ पे आपको कोई वो स्क्रिप्ट टैग नहीं लगाना पड़ा, ये आपकी एक्सटर्नल JavaScript फाइल है, ठीक है जी। इसको आपने अब यूटिलाइज करना है, वो अभी हो जाएगा, ठीक हो जाएगा जब हम इसको यूज करेंगे ना, ये कोई एरर नहीं है। अच्छा जी, अब हमने इसको अपने पेज में यूज करना है, जहां जिस जिस पेज में इस एक्सटर्नल JavaScript को यूज करना चाहते हैं वहां जाके लिख दें source equal to E X dot J S. बस याद है ना जिस तरह हमने एक्सटर्नल स्टाइल शीट को भी यूज किया था, तो जस्ट लिख दें script language equal to JavaScript और सोर्स में जाके लिख दें E X T dot J S. अब देखें आपकी ये जो फाइल थी जे एस वन, उसमें भी JavaScript चल रहा है, ये देखें वो मैसेज भी आ रहा है JavaScript value for x is hundred, और ये भी आ रहा है दिस इज JavaScript. अच्छा ये जे एस वन थी, अब जे एस टू में चले जाते हैं। जे एस टू में भी कोई नहीं हमने JavaScript लिखा था, उसमें भी इसी तरह से ऐड करते हैं। कैसे ऐड करेंगे? Script language equal to JavaScript और source equal to E X dot J S. अब इसको भी चलाएं JS टू को, ये देखें JS टू भी चला रहे हैं जिसके अंदर this is some special text जिसमें हमने किया था, तो देखें उसके अंदर भी ये JavaScript चल रहा है। ये इस वक्त जो पेज हमारा है ये JS टू देखें ये चल रहा है, तो JS टू में भी हमने वही सेम JavaScript लगा लिया और JS वन के अंदर भी हमने सेम JavaScript लगा दिया, लेकिन असल में क्या था वो एक ही फाइल है E X dot J S, ये दोनों के अंदर उसको चला दिया। अब मिसाल के तौर पर ई एस, अब यहां पे जाके चेंज करते हैं, this is a JavaScript value, JavaScript text की बजाय मैंने वर्ड चेंज कर दिया एक्सटर्नल JavaScript में JavaScript वैल्यू, तो वो दोनों जगह पे जाके चेंज हो गया होगा। ये देखें JS वन को ओपन करें उसमें भी लिखा हुआ आ जाएगा JavaScript वैल्यू, और JS टू अगर चलाएं तो उसमें भी ये देखें, ये मैंने इसको रिफ्रेश किया, साथ ही JS टू में भी शो कर रहा है कि JavaScript टेक्स्ट, समझ रहे? तो इस तरह से एक्सटर्नल JavaScript को हम यूज करते हैं। उसके बाद देखेंगे JavaScript फॉर इवेंट हैंडलिंग। एक और पेज बनाता हूं मैं, जानबूझ के अलग-अलग पेज बना रहा हूं आपके लिए ताकि आपके लिए चीजें सिंपल रहें। ये एक अलहदा पेज बनाया, इसमें कोई JavaScript नहीं लगाया जो नॉर्मल इंटरनल या एक्सटर्नल हम यूज करते थे। इस पेज का नाम मैंने रख दिया event dot H T M L. Keep in mind, जब भी हमने JavaScript यूज करना है हमने कोई JS फाइल नहीं बनानी, JS फाइल सिर्फ उस वक्त बनानी है। तो इसका नाम रख देते हैं इवेंट, नाम का पहले ही पेज पड़ा हुआ है तो इसका नाम मैं रख देता हूँ इवेंट्स। अच्छा, इवेंट्स नाम का भी है, चलो जी इवेंट न्यू रख देते हैं। अच्छा जी, इसका नाम रख दिया जी इवेंट न्यू। ये JavaScript, इसमें हम कोई स्क्रिप्ट टैग नहीं लगा रहे, ठीक है जी। ये हमारा इवेंट न्यू है, कोई स्क्रिप्ट टैग नहीं लगा रहे। इसके अंदर हम सिंपल एक पैराग्राफ ऐड करते हैं, ठीक है जी। This is an event handling page मैंने इसमें लिख दिया। अच्छा, JavaScript फॉर इवेंट हैंडलिंग, उसके लिए क्या करेंगे जरा देखिएगा। मैं यहां पे मैं लिखता हूं ऑन लोड, बॉडी में जाके लिखा ऑन लोड। आपको याद है ना बॉडी किसको रिप्रेजेंट करती है? हमारे वेब पेज का जो व्यूएबल एरिया होता है ये बॉडी है, यहां से लेकर यहां तक।
अच्छा जी, अब मैंने यहाँ से ज़रा देखिएगा कि यहाँ पे मैंने जो है वो आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक जो एरिया है ये हमारा बॉडी का एरिया है, वाइट जो आपको नज़र आ रहा है ये ऊपर हेड का एरिया है, आपको स्टार्ट में ही बताया था। तो अब देखें, मैं चाहता हूं कि जैसे ही ये पेज लोड हो तो एक मैसेज बॉक्स आए। तो ये हमारे पास एक तरीका है, ये इसे कहते हैं इवेंट, जिसके साथ लिखा हुआ आ जाए ना ऑन, ऐसा एट्रीब्यूट जिसके साथ ऑन लिखा हुआ आ जाए वो असल में इवेंट के लिए होता है। ऑन लोड मैंने लिखा और उसके बाद ये इक्वल टू लगाया और ये डबल कोट्स लगाए। अब इसके अंदर जो भी मैं लिखूंगा वो that will be a JavaScript. अब देखें मैंने लिखा अलर्ट, और कीप इन माइंड अब अंदर जहां जहां आप डबल कोट्स लगाते थे, ऐसे डबल कोट्स लगा के लिखते थे ना आउटपुट, वहां अब आपने डबल कोट्स नहीं लगाना बल्कि आपने अब सिंगल कोट लगाना है। ठीक है जी, पेज इज लोडेड लिख। अब ये JavaScript कब चलेगा? जब हमारा ये ये JavaScript है, और कब चलेगा? जब हमारा पेज लोड होगा। ये देखें ऑन लोड, ये देखें पेज लोड हुआ और उसमें ये मैसेज बॉक्स दे दिया। ठीक है, मतलब ये ऐसा JavaScript है जो हमने अब स्क्रिप्ट का टैग लगा के नहीं लिखा, बल्कि हमने इवेंट हैंडलिंग के जरिए से इस JavaScript के कोड को एक्टिवेट किया। अब जरा गौर कीजिएगा, एक और इवेंट लगाता हूं, input type equal to button. एक बटन बनाया और बटन के ऑन क्लिक इवेंट पे जब बटन क्लिक हो जाए तो क्या हो। अब फिर वही बात, इस डबल कोट के अंदर जो भी लिखूंगा आगे बटन की वैल्यू भी दे देता हूं, वैल्यू दे देता हूं ग्रीन। अब बटन के ऊपर लिखा हुआ ग्रीन आएगा, लेकिन यहां अब मैं JavaScript चेक करते हैं बटन कैसा बना है, चेक करें ये बटन बन गया। अब लेकिन बटन को क्लिक कर रहे हैं कुछ भी नहीं हो रहा। JavaScript से हम इस पे इवेंट लगा सकते हैं, इवेंट हैंडलिंग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा ऑन क्लिक में, यहाँ पे लिखा document dot body dot BG colour, colour का सी बड़ा है। अब सिंगल कोट्स में यहाँ पे लिख दिया ग्रीन। अब चेक कीजिएगा, एक तो ये JavaScript चल गया पेज लोड पे, और एक क्लिक पे भी चलना चाहिए। ये क्लिक किया, ये देखें पेज का कलर चेंज हो रहा है। क्लियर? तो ये जो अभी JavaScript हमने यूज किया ये था JavaScript फॉर इवेंट हैंडलिंग। ठीक है जी, क्लियर? तो अभी हमने तीन किस्म के JavaScript की तीनों टाइप्स को देखा, internal JavaScript, external JavaScript. Internal JavaScript वो है जिसको आप किसी एक पेज के अंदर ही आपने यूज करना होता है और उसमें जो भी JavaScript की कमांड्स हैं वो आप लगा सकते हैं। अभी तो मैंने सिर्फ दो तीन कमांड्स बताई, अलर्ट और डॉक्यूमेंट डॉट राइट, और थोड़ा सा मैंने आपको वेरिएबल वगैरह बनाने का बताया। ठीक है, तो इंटरनल JavaScript, उसके बाद एक्सटर्नल JavaScript. इंटरनल JavaScript वो है जिसका बुनियादी मकसद क्या है, जो किसी एक पेज के अंदर ही वर्क कर रहा होता है। एक्सटर्नल JavaScript वो JavaScript है जो कि आपके कंप्यूटर के अंदर एक से ज्यादा पेजेस के अंदर आप चाहते हैं कि एक्सटर्नल JavaScript यूज हो सके, तो फिर उसके लिए आपको अलहदा से JS फाइल बनानी पड़ती है और उस फाइल को बनाकर आप अपने पेजेस के अंदर ऐड कर सकते हैं। तीसरा है JavaScript फॉर इवेंट हैंडलिंग। ये ऐसा जावा का स्क्रिप्ट है, इसको आप इवेंट के ऊपर कॉल कर सकते हैं, मतलब किसी भी इवेंट के ऊपर आपने JavaScript को लिख देना है, ठीक है, और वो ऑटोमेटिकली जब वो इवेंट होगा तो JavaScript ऑटोमेटिकली क्या है, रन हो जाएगा। जी, क्वेश्चन कोई पूछना चाह रहे हैं, ये किसी ने हैंड रेज किया है। बिलाल जी, बिलाल, वालेकुम अस्सलाम।
सर जब भी हम कोई भी इवेंट राइट करने लगेंगे तो हमें उसके लिए JavaScript का इस्तेमाल करना होगा।
देखें, इवेंट के ऊपर अगर आपने कोई एक्शन लेना है तो जाहिर सी बात है एक्शन किसी फिर आपने लैंग्वेज को यूज करेंगे ना, एचटीएमएल के अलावा ही कोई यूज करेंगे ना, तो वो JavaScript is the most suitable.
Yes sir.
अभी मैं आपका सवाल समझ गया हूं, JavaScript के अलावा और भी लैंग्वेजेस हैं। आपने कहा सर वहां पे हमें JavaScript को यूज करना पड़ेगा, नहीं, JavaScript के अलावा और भी लैंग्वेजेस हैं, लेकिन JavaScript is the most popular scripting language. Internet के ऊपर जाके चेक कर लें कि which is the most popular scripting language, तो आपको JavaScript लगेगी, इसलिए हम भी आपको JavaScript ही पढ़ा रहे हैं। ठीक है
Okay sir, thank you.
जी।
आ, अभी हैंड रेज किया अहमद एहसन ने। जी एहसन आप, अच्छा जी अब आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं आज के लेक्चर में। आज बस हमने 10 मिनट तक जो है वो ऑफ कर देना है। जो आज हमने चीजें पढ़ी आप क्वेश्चन पूछ लें। ये अभी एक आ रहे हैं अली अख्तर
जी सर। अ, सर मेरा ये क्वेश्चन है कि जैसे आपने एक्सटर्नल JavaScript जो है वो पढ़ाया है, तो उसमें सर अगर एक से ज़ायद पेजेस हैं, हम बैकएंड पे चेंज करते हैं तो वो हर पेज में जो है वो चेंज हो जाएगा।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल।
सर कोई ऐसी कंडीशन कि हमने मतलब हमारे पास अगर दस पेजेस ओपन है, हमने पाँच में करना है पाँच में नहीं करना है, तो उसके लिए सर हम एक इवेंट क्रिएट करेंगे और इवेंट को कॉल करेंगे उन पाँच में।
ऐसा भी कर सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आप फंक्शंस होते हैं, फिर अगर आपने इवेंट पे कॉल करना हो ना तो फिर आप JavaScript के फंक्शंस बना लेते हैं, तो वो फिर हर एक के अंदर कॉल नहीं होता, तो मतलब जहां जहां इवेंट पे फंक्शन कॉल करते गए हो जाएगा, जहां नहीं करेंगे नहीं होगा, तो ये फिर फायदा होता है। तो यूजुअली वहां पे फंक्शंस बनाते हैं, तो वो इंशाल्लाह आ रहा है, आगे लेक्चर आ रहा है।
ठीक है सर।
मतलब
और सर ये जो है ये इवेंट्स वाला सिस्टम सर ये जस्ट जावा में यूज होता है कि हम सीएसएस में भी यूज कर सकते हैं इसको?
सीएसएस के अंदर तो इस तरह से नहीं है, मतलब कुछ चीजें हैं जैसे सूडो क्लासेस हैं, ठीक है जी, उनको हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। कुछ सी एस एस थ्री में ट्रांजिशंस हैं, वहां पे यूज कर सकते हैं, ठीक।
Okay sir, thanks sir.
अच्छा जी, नायला साउद जी, आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहती हैं पूछ लें, आपको मैंने अनम्यूट कर दिया।
अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम।
सर ये हम लोगों ने सीएसएस में हम लोगों ने ये किया था पेज को कलर करना और ये सब कुछ।
हाँ,
तो सर ये जावा जो JavaScript है इसमें कोई कोई, कोई खास फंक्शन है?
इसमें क्यों कर रहे हैं? हाँ, पहली बात तो बेटा
जी ये सब तो हम लोग सीएसएस में भी कर सकते हैं।
जी, पहली बात तो बेटा देखें, पहली बात तो ये समझें कि सीएसएस में हम स्टैटिक कलर का चेंज, कलर चेंज कर दिया सीएसएस में भी, एचटीएमएल में भी, लेकिन JavaScript में अब हमने इस, इसी काम को किस पे जो है वो कर दिया सेट इवेंट पे, कि अगर ये बटन दबाएंगे तो वो कलर चेंज होगा। समझ आ रही बात?
जी जी सर।
इवेंट पे हमने सेट कर दिया।
सर।
अच्छा, थोड़ा सा आज, सिर्फ आज के लिए आपने थोड़ा सा सब्र करना है अभी, क्योंकि आज हमने JavaScript में वो काफी हमें सेटअप करने में टाइम काफी जाया हो गया हमारा, तो आज मेरे ख्याल में हमने JavaScript में ज्यादा पढ़ा ही नहीं है, तो इस वजह से थोड़ा सा ये क्वेश्चंस आप लोगों के आ रहे होंगे कि सर लो जी JavaScript में हमने क्या कोई ज्यादा खास काम किया, आज तो हमने बस सर ने हमने मैसेज बॉक्स वगैरह शो करके दिखा दिए, इवेंट पे कुछ JavaScript का कोड लिख के दिखा दिया। तो अगले लेक्चर में बहुत सारी ऐसी चीजें होंगी जो आपको लगेंगी कि हाँ भाई ये तो एचटीएमएल और सीएसएस में कर ही नहीं सकते। इंशाल्लाह अगले लेक्चर। मोहम्मद जीशान, मोहम्मद जीशान आप क्वेश्चन पूछें। मोहम्मद जीशान,
सर अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
सर हम वेबसाइट पे देखते हैं जो मैसेज बॉक्स आपने शो करवाया है तो अक्सर औकात ना वो मैसेज बॉक्स के साथ ही ना वो दे देता है कि वो वेबसाइट पे जाना हो मैसेज वगैरह देता है साथ में लिंक वगैरह दे देता है।
जी
तो क्या हम वो लिंक उसके वो, वो JavaScript में लिखेंगे?
लिंक
जी सर।
मैसेज लिखा हुआ होता है और लिखा होता है कि अगर आप जाते हैं, चाहते हैं कि उस पेज पर चले जाएं तो ओके कर दें, अगर नहीं जाना चाहते तो क्लोज कर दें, यही आप कह रहे हैं ना आप?
यस सर।
हाँ, वो देखो अभी हमने सिर्फ अलर्ट बॉक्स सीखा है, इसके अलावा भी बहुत सारे बॉक्स हैं, प्रॉम्प्ट बॉक्स है, कंफर्म बॉक्स है, वो कंफर्म बॉक्स होता है, तो कंफर्म बॉक्स पे वो मैं आपको लगा के बताऊंगा। जी बिल्कुल, आपके सवाल का आंसर है यस, कि बिल्कुल ऐसा हो सकता है JavaScript में। इंशाल्लाह का जो परसों का लेक्चर होगा हमारा, उसमें इंशाल्लाह ये सारी चीजें करके दिखाऊंगा।
चलें ठीक है सर, thank you.
जी बेटा, any other question, any other person? Naila और एहसन ने तो क्वेश्चन कर लिया। रिजवान जी, रिजवान कोई क्वेश्चन करना चाह रहे हैं? रिजवान बेटा आप कोई क्वेश्चन करना चाह रहे हैं? Mohammad Rizwan, any other person? ठीक है रिजवान आप नहीं पूछ रहे, अब कोई और कोई पर्सन क्वेश्चन पूछना चाहे? अभी पांच से दस मिनट हैं, कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं? एहसन को चलो मैं टाइम दे देता हूं, एहसन ने हैंड रेज किया हुआ है। जी एहसन
सर मेरा ये क्वेश्चन है कि आपने जो कोडिंग में है उसमें JavaScript में सर एक वैल्यू ग्रीन लिखा था सर, वो कोडिंग ज़रा ओपन कीजिएगा स्क्रीन पे।
जी।
अच्छा सर, ये जब तक आपने वैल्यू ग्रीन इसके आगे सर ये आगे है इसके वैल्यू ग्रीन, सर पहले आपने ये बीजी कलर ग्रीन नहीं दिया था सर, उस वैल्यू ग्रीन का पर्पस क्या है?
ये
उस पर तो सर कोई चेंजिंग नहीं आई थी।
नहीं, वो, वो तो कुछ भी नहीं है, वो तो बेटा ऐसे है, वो तो एचटीएमएल का है, उसका बुनियादी मकसद था कि ये जो बटन है ना इसके ऊपर लिखा हुआ आ जाए ग्रीन। ये अगर ग्रीन की बजाय मैं सिर्फ जी आर लिख देता हूं, ये देखें, तो वो जी आर लिखा हुआ आ जाएगा उसके ऊपर। ठीक है, वो सिर्फ किस मकसद के लिए है कि विजुअल, विजुअल अपीयरेंस के लिए है कि बटन की विजुअल अपीयरेंस जो है वो क्या हो, ये देखें।
ओके ओके सर, Okay sir.
जी एनी अदर क्वेश्चन? किसी ने हैंड रेज किया था अभी और?
एहसन, आप अब म्यूट हो जाओ बस। जी, कोई और बेटा क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं? अभी किसी ने हैंड रेज किया था, I don't know किसने किया था। चलें जी, मेरा ख्याल है कि ओके करते हैं। शाहजेब किधर है? शाहजेब से जरा मैं पूछ लूं। शाहजेब,
जी सर।
शाहजेब आज के लिए इतना ही काफी है।
श्योर सर, ठीक है।
आज हमारा आधा घंटा तो जाया हो गया ना, आधा पौना घंटा उसी के अंदर ही ना। तो इंशाल्लाह फिर परसों वाले लेक्चर में इंशाल्लाह परसों पूरे टाइम पे क्लास स्टार्ट हो जाएगी एक बजे इंशाल्लाह।
जी सर। इंशाल्लाह सर, ठीक है सर।
ठीक है ना? परसों का भी बेटा ठीक है, यही क्वेश्चन यही होना चाहिए।
जी सर, फिर इससे फर्दर ही कर लेंगे जो भी।
हाँ, एक बजे से ढाई ढाई बजे ठीक है ना टाइम?
जी सर, एक बजे से ठीक है, एक बजे से ऑनवर्ड रख लेते।
एक बजे से ढाई बजे तक मंडे को भी और वेनसडे को।
ठीक है सर।
ठीक है। अच्छा जी, वीडियो भी मैं चैनल पे अपलोड कर दूंगा और शाहजेब को लिंक भेज दूंगा। ठीक है बेटा, everyone
Okay sir, thank sure sir, ठीक है, थैंक यू सर।
ओके जी, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज,
ठीक है सर, अल्लाह हाफिज।
अल्लाह हाफिज़ सर।
अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज।
अटेंडेंस नहीं होनी।